मैनपुरी की 4 विधानसभा में लोकसभा चुनाव करने के लिए पोर्ट पोलिंग पार्टी हुई रवाना। संवेदनशील और क्रिटिकल बूथों पर सेंट्रल पैरामिलिट्री फोर्स रहेगी तैनात। जनपद में 123 सेक्टर और 28 जोन में सेक्टर मजिस्ट्रेट के साथ पुलिस बल रहेगा। गर्मी को देखते हुए वोटरों के लिए टेंट व बैठने के लिए कुर्सियों का होगा इंतजाम। 850 वोटों पर वेब कास्टिंग कराई जाएगी।
देखिए, जनपद मैनपुरी के नवीन कृषि उत्पादन मंडी समिति से आज जनपद की चारों विधानसभाओं की पोलिंग पार्टियों की रवानगी हो रही है। इस समय तक 1500 से ज़्यादा पोलिंग पार्टियों ने अपने ईवीएम मशीन और इलेक्शन मटेरियल ले लिया है। 90% से ज़्यादा पोलिंग पार्टियों ने अपना सामान ले लिया है और वो रवाना हो रहे हैं। जनपद में हम लोगों ने कल के निर्वाचन के लिए बिल्कुल फुल प्रूफ सुरक्षा इंतज़ाम किए हैं। सभी जो संवेदनशील और क्रिटिकल बूथ्स हैं उसको हम लोगों ने सेंट्रल पैरामिलिट्री फोर्सेस से कवर किया है। इसके अलावा जनपद को 163 सेक्टर और 28 जोन में विभाजित करके सेक्टर जोनल मजिस्ट्रेट और उनके समकक्ष पुलिस अधिकारियों की तैनाती की गई है। उनके साथ पुलिस बल रहेगा। 350 माइक्रो ऑब्जर्वर की तैनाती की गई है। जनपद में हम लोगों ने सेंसिटिव और ऐसे क्रिटिकल बूथों में अलग से भी हम लोगों ने स्टेटिक मजिस्ट्रेट और वीडियोग्राफर्स की व्यवस्था किया है। जनपद के 850 बूथों पर हम लोग वेबकास्टिंग भी करा रहे हैं। इस प्रकार हर बूथ को इस प्रकार से हम लोगों ने कवर किया है जिससे कि हर 10 मिनट में हमारी कोई ना कोई मोबाइल टीम हर बूथ पर पहुंचेगी। सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। दूसरी तरफ हम लोगों ने मतदाताओं की सुविधा के लिए भी पोलिंग बूथों पर टेंट्स लगा रहे हैं जिससे कि उनको धूप से बचत मिल सके। जो दिव्यांग वोटर्स वाले बूथ हैं वहाँ हम लोग व्हील चेयर रख रहे हैं। हम लोग वोटर असिस्टेंट्स बूथ बना रहे हैं जहाँ हमारा बीएलओ रहेगा। वहाँ पर ORS वगैरह जो गर्मी से बचाव की दवाइयाँ हैं ज़रूरी वो भी रखवा रहे हैं हम लोग। पीने के पानी की समुचित व्यवस्था रख रहे हैं। लाइन में लगे हुए मतदाताओं के लिए हम लोग बैठने की कुर्सी का भी इंतज़ाम कर रहे हैं। तो हम लोग मतदाताओं की सुविधा के लिए भी पर्याप्त इंतज़ाम कर रहे हैं और जनपद में चुनाव शांतिपूर्ण निष्पक्ष तरीके से संपन्न हो इसके लिए सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए हैं।